टेन फिंगर चैनल में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा छः की गणित का अध्याय एक, अपनी संख्याओं की जानकारी, इसकी प्रश्नावली एक दशमलव एक का प्रश्न क्रमांक एक एवं दो हल करेंगे। उनको हम दो रूपों में लिखते हैं। एक तो लिखते हैं भारतीय संख्या पद्धति में और दूसरा लिखते हैं अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति में। तो भारतीय संख्या पद्धति में क्या होता है, इसमें हम यहाँ से शुरू करते हैं इकाई से, यहाँ दाईं ओर से गिनना शुरू करते हैं। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़। करोड़ के बाद दस करोड़ भी आता है। अभी हमें जो हमारे सिक्स क्लास का कोर्स है उसमें हमें भारतीय संख्या पद्धति में करोड़ तक ही पढ़ना है। और जो अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति है, दस करोड़ भी आप लोग लिख लीजिए। जो अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति है यानी कि जो सभी देशों में चलती है, उसमें आता है, इसमें भी हम दाईं ओर से शुरू करते हैं। यहाँ से आता है इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार और दस हजार के बाद आता है इसमें सौ हजार, सौ हजार के बाद आता है मिलियन, दस मिलियन और दस मिलियन के बाद सौ मिलियन भी आता है। अब जो हमें क्वेश्चन दिए रहेंगे तो उसमें आपको पहचान करना पड़ेगी कि ये हमसे भारतीय संख्या पद्धति का पूछा गया है अंतर्राष्ट्रीय का। तो जहाँ पर मिलियन की बात आ जाए तो वहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति हो जाएगी मिलियन और सौ हज़ार। इन दोनों में देखिए क्या अंतर है, दस हज़ार तक तो दोनों सेम है। इसके बाद भारतीय संख्या पद्धति में आता है लाख और इसमें आता है सौ हज़ार, यानी कि एक लाख बराबर सौ हज़ार। फिर इसमें आता है दस लाख, इसमें आता है मिलियन और भारतीय संख्या पद्धति में आता है करोड़ और अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति में आता है दस मिलियन। तो इस तरह से इन दोनों में बस यही अंतर है, जहाँ पर मिलियन शब्द आ जाएगा वहाँ पर हम समझ जाएंगे कि अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति का उपयोग करना है, और जहाँ पर करोड़ का करोड़ और दस लाख और लाख शब्द आ जाएंगे वहाँ पर हम समझ जाएंगे कि भारतीय संख्या पद्धति का उपयोग करना है। इसको हम आपको उदाहरण अलग से नहीं दे रहे हैं, जो आपसे प्रश्न पूछे गए हैं उन्हीं में हम इस संख्या पद्धति का उपयोग करेंगे। तो इसका पहला जो रिक्त स्थान है वो दिया गया हमें एक लाख बराबर खाली स्थान दस हजार। अब वैसे तो सभी बच्चों ने देख रखे हैं, आंसर में दिए हैं, सब में दस दस दिया है। तो आप इसको देख लीजिए कि ये दस आता कैसे है। एक लाख, एक लाख कैसा लिखा जाएगा, ये यहाँ पर हम बना लेंगे एक, इसके बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये पाँच शून्य आ जाएँगे तो एक लाख में कितने शून्य आ जाएँगे? पाँच। और दस हज़ार दस हज़ार ये दिया है यहाँ पर तो दस हज़ार में कितने शून्य आ जाएँगे? यहाँ पर आ जाएगा एक, उसके बाद एक, दो, तीन, चार। तो हम यहाँ लिख लेंगे, यहाँ तो आ जाएगा एक लाख और यहाँ लाइन खींच के हम लिख लेंगे दस हज़ार। ये लाइन आपको सुविधा के लिए खींची गई है। ये देखिए, इसमें चार शून्य है और इसमें भी हमने चार शून्य कट कर दिए। यहाँ पर अकेला बचा दस बटे एक, दस बटे एक का मतलब होता है दस तो खाली स्थान में आ जाएगा दस दस हज़ार। एक लाख बराबर दस दस हज़ार। आप इसमें भी देख लीजिए कि एक लाख के बाद यदि हम इसको दस हज़ार पढ़ रहे हैं तो इसके बाद क्या आ जाएगा? सौ हज़ार या दस दस हज़ार। एक मिलियन बराबर सौ हज़ार। अब एक मिलियन मिलियन आ गया, इसका मतलब यहाँ पर हमें अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति का उपयोग करना है। तो मिलियन, ये है हमारा मिलियन। मिलियन में कितने शून्य हो जाएँगे? ये एक मिलियन के नीचे आ जाएगा, ये एक मिलियन के नीचे। अब एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः छः शून्य आ जाएँगे। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे, आप चाहें तो इसको यदि पास पास लग रहा है तो डिवाइड करने के लिए मैंने पेंसिल से लाइन खींच दी है। मिलियन में कितने शून्य हो गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो ये तो मिलियन के हमने लिख दिए छः शून्य। इसके बाद है सौ हज़ार। सौ हज़ार में कितने शून्य हो जाएँगे? ये यहाँ पर है सौ हज़ार। तो सौ हज़ार में ये देखिए यहाँ पर हमने लिखा एक, इसके बाद आ जाएँगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच शून्य आ जाएँगे। तो हमने यहाँ पर लिखा सौ हज़ार। अब देखिए नीचे के पाँच शून्य हैं और ऊपर के भी हम पाँच शून्य से पाँच शून्य कट कर देंगे। तो यहाँ पर कितना बचा हमारा? दस बचा। तो ये हमारा आंसर आ जाएगा दस सौ हज़ार। अब इस भाग सी में दिया है एक करोड़ बराबर खाली स्थान दस लाख। तो यहाँ करोड़ की बात आ गई, करोड़ यानी कि हम यहाँ पर भारतीय संख्या पद्धति देखेंगे तो एक करोड़ में कितने शून्य हो जाएँगे? यहाँ पर हमने लिख लिया करोड़ के नीचे एक, और यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, करोड़ में आ गए सात शून्य। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे एक करोड़, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। यहाँ पर हमने लाइन खींच दी दस लाख। दस लाख में कितने शून्य हैं? यहाँ पर हमने मान लीजिए एक लिखा है तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये हो गए छः शून्य। तो एक लाख के हम लिख लेंगे, दस लाख के लिख लेंगे छः शून्य, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये हो गए दस लाख के छः शून्य। अब ऊपर है सात शून्य, नीचे है छः शून्य, फिर से छः शून्य से छः शून्य कट जाएँगे और ऊपर बचेगा अकेला दस। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा हमारा दस लाख।
अब में हमें दिया है एक करोड़ बराबर खालिस्तान मिलियन। तो एक करोड़ अर्थात ये भारतीय संख्या पद्धति में देखेंगे तो एक करोड़ यहाँ पर है एक करोड़। एक करोड़ में कितने शून्य हो जाएँगे? यहाँ पर हम यदि एक लिख लें तो इसके बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, एक करोड़ में हो जाएँगे सात शून्य। अभी आपको मैंने ऊपर भी लिख के दिखाए थे। और नीचे हो जाएगा मिलियन। मिलियन यानी कि एक मिलियन मान लेंगे तो मिलियन तो अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति में आता है, मिलियन में शून्य हो जाएँगे। यहाँ पर हम लिख लेंगे एक, इसके बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, इस इकाई का ये है, ये दहाई का और ये सैकड़ा का। इसके बाद पूरे एक के नीचे एक है तो मिलियन इसमें है छः शून्य। यहाँ पर हम लिख लेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। एक बार इसको फिर से देख लीजिए, मिलियन में कितने शून्य हैं? छः शून्य। ये आपको समझ में आ गया होगा। और करोड़ में आ जाएँगे सात शून्य। यहाँ पर आप एक सोच ली, थोड़ा इमेजिनेशन कर लीजिए और इसके बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, यहाँ पर आ गए सात शून्य। तो एक करोड़ में सात शून्य और एक मिलियन में हो गए छः शून्य। इनको हम काट देते हैं शून्य को शून्य से। आप लोग भी गिन करके काट लीजिए। यहाँ पर छः शून्य से छः शून्य कट गए, यहाँ पर आंसर आ गया दस मिलियन। फिर अब सबसे नीचे बचा है हमारा एक मिलियन। एक मिलियन बराबर खालिस्तान लाख। तो ये है हमारा एक मिलियन, ये है एक मिलियन। एक मिलियन, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः शून्य है। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे एक मिलियन, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। एक लाख, लाख तो हमारा राष्ट्रीय संख्या पद्धति में आता है, भारतीय संख्या पद्धति में लाख में कितने शून्य होते हैं? यहाँ पर हम एक लिख लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच शून्य होते हैं एक लाख में। तो यहाँ हो जाएगा एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब देखिए यहाँ पर है पाँच शून्य और यहाँ पर भी हम पाँच शून्य कट कर देंगे तो यहाँ आंसर क्या बचेगा हमारा दस। इस तरह से आंसर आ जाएगा हमारा दस लाख। और ये जो टेबल है ये बनाना बहुत आसान है, ये मैंने आपके सामने भी बनाई है, बस थोड़ा सा आपको याद रखना है। भारतीय संख्या पद्धति में तो सबको याद होगा, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़, है ना। और अंतर्राष्ट्रीय में हजार, दस हजार तक तो एक साथ है, दस हजार के बाद सौ हजार, सौ हजार के बाद मिलियन और मिलियन के बाद दस मिलियन। बस आपको इतना ध्यान रखना है और आपसे क्वेश्चन ये पूरी प्रश्नावली आसानी से बन जाएगी। तिहत्तर लाख, तिहत्तर लाख पचहत्तर हजार तीन सौ सात, तो ये तो बहुत आसान है फर्स्ट वाला, इसको हम नॉर्मली लिखेंगे तिहत्तर लाख पचहत्तर हजार तीन सौ सात। अब इसको हम पढ़ के देख लेते हैं, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, दस लाख तक आ गया। और इसमें कॉमा कैसे लगाते हैं, शुरू में तीन अंक, उसके बाद दो अंक, फिर दो अंक। ये भारतीय संख्या पद्धति में कॉमा लगाते हैं। अब समझ में कैसे आएगा कि ये भारतीय है कि अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति? क्योंकि इसमें लाख लिखा है, इसलिए ये भारतीय संख्या पद्धति है। जहाँ पर लाख है वहाँ भारतीय संख्या पद्धति, और जहाँ पर मिलियन है वहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति। ये भी हमने बनाया था पिछले सवाल के लिए, ये वही वाली टेबल है। तो बी भाग है नौ करोड़ पाँच लाख इकतालीस। ये थोड़ा सा आप देख लीजिए, पहले हमने ये अंक लिख लिए जो हमें दिए हैं, नौ करोड़ पाँच लाख इकतालीस। अब नौ करोड़ में कितने भाग इस प्रकार से है, नौ करोड़ पाँच लाख इकतालीस। अब ये देखिए, करोड़ यहाँ पर है, करोड़ के नीचे आ जाएगा नौ, फिर लाख के नीचे आ जाएगा पाँच। यदि पचास लाख होता तो हम दस लाख के नीचे लिखते, चूँकि सिर्फ पाँच लाख है इसलिए यहाँ पर आ जाएगा पाँच। और इकतालीस कहाँ आएगा, ये आएगा इकाई और दहाई के स्थान पर। अब बीच में जो भी बचे हैं वहाँ पर हम शून्य लगा देंगे, एक शून्य सैकड़ा के नीचे आ जाएगा, एक हज़ार के नीचे, एक दस हज़ार के नीचे और एक दस लाख के नीचे। तो इस तरह से ये पूरी संख्या हो जाएगी हमारी, ये nine zero five triple zero. ये आप लोग ने यहाँ पर बनाई है, इसको आप देख लीजिए। बस आपसे ये चार्ट बनाते बनना चाहिए इकाई दहाई वाला। तो इस संख्या को हम पढ़ लेते हैं, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़। और यहाँ पर भारतीय संख्या पद्धति में हम कॉमा किस तरफ से लगाते हैं, ये दाईं ओर से, पहले तीन अंकों के बाद, फिर दो अंकों के बाद, उसके बाद पुनः दो अंकों के बाद। तो ये हम पढ़ भी सकते हैं इसको, नौ करोड़ पाँच लाख इकतालीस। अब इसी का भाग सी यह है सात करोड़ बावन लाख इक्कीस हजार तीन सौ दो। तो सात करोड़ बावन लाख, अब यहाँ देखिए बावन लाख आ गया, इसका मतलब ये हुआ राष्ट्रीय अपनी भारतीय संख्या। करोड़ के नीचे हम लिखेंगे सात, बावन लाख, तो बावन यहाँ आ जाएगा, ये फाइव आ जाएगा दस लाख के नीचे और टू आ जाएगा लाख के नीचे, बावन लाख इक्कीस हजार, इक्कीस हजार और ये आ जाएगा तीन सौ दो। इस तरह से आप ये पहले बना लीजिए, या अंकों को लिखने के बाद इसका दूसरा तरीका आप देख लीजिए। हम इसको नॉर्मल लिखेंगे सात करोड़ बावन लाख इक्कीस हजार तीन सौ दो। तो यहाँ से आप अंक गिनना शुरू कीजिए, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़, पूरी पूरी संख्या आ गई, इसमें कहीं भी अतिरिक्त शून्य रखने की आवश्यकता नहीं है। तो हम इसको बस एक बार लिखेंगे और फिर यहाँ से हम नंबर गिन लेंगे, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़। अब कॉमा लगाएंगे तो ये पहले तीन अंकों के बाद, फिर दो अंकों के बाद, पुनः दो अंकों के बाद। और यहाँ पर चूंकि लाख आ गया है इसलिए हम समझ जाएंगे कि ये हमारी कैसी संख्या पद्धति है, ये है राष्ट्रीय। तो ये हमारा हो गया आंसर। डी भाग में हमें दिया है अट्ठावन मिलियन चार सौ तेईस हज़ार दो सौ दो।
अट्ठावन मिलियन। अब मिलियन आ गया, इसका मतलब हुआ ये अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति है। अभी हम इसको नॉर्मल लिखते हैं, अट्ठावन मिलियन चार सौ तेईस हज़ार दो सौ दो। अब हम इसको गिन लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय में होता है इकाई है इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार, हज़ार के बाद आता है दस हज़ार, दस हज़ार के बाद आता है सौ हज़ार, सौ हज़ार के बाद आता है मिलियन और मिलियन के बाद आता है दस मिलियन। तो ये हो गया अट्ठावन मिलियन चा, चार सौ तेईस हज़ार दो सौ दो। और अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति में कॉमा दाईं ओर से पहले तीन अंकों के बाद, पुनः तीन अंकों के बाद और फिर इसमें तीन तीन अंकों के बाद लगते जाते हैं। तो हम इसको पढ़ भी सकते हैं आसानी से। आप एक बार संख्या लिख लीजिए, फिर अंकों को आप दाईं ओर से गिनना शुरू कीजिए। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, सौ हजार, मिलियन, दस मिलियन। ये अंतर्राष्ट्रीय में होता है क्योंकि यहाँ पर चार सौ तेईस हजार दिया है, इसलिए हम यहाँ सौ पांचवा भाग देख लेते हैं, तेईस लाख तीस हजार दस। अब हम इसको नॉर्मल लिखेंगे, तेईस लाख तीस हजार दस। अभी हम यहाँ पर गिनते हैं, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख। अभी ये लाख में एक, अभी कहीं पे कुछ कम है, एक शून्य, तो ये शून्य कहाँ पर आएगा? तेईस लाख तीस हजार, तो दस हजार कैसा लिखा जाता है? दस के बाद चार शून्य, तो तीस हजार कैसा लिखा जाएगा? तीन के बाद चार शून्य, तो यहाँ पर ये एक शून्य और आ जाएगा। तो इसको हम सही से लिख लेते हैं, तेईस लाख तीस हजार दस, ये हो जाएगा हमारा आंसर। अब इसमें हम कॉमा लगा लेते हैं। पहला कॉमा आएगा तीन अंकों के बाद, दूसरा कॉमा दो अंकों के बाद, है ना, और यहाँ पर पुनः दो अंक बचे हैं तो इसको हम पढ़ लेते हैं। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, तेईस लाख तीस हजार दस। यदि आपको इस तरीके से नहीं बनता है तो आपने जो टेबल बना के रखा है ये राष्ट्र भारतीय संख्या पद्धति का, आप इसमें देख लीजिए। तेईस लाख आएगा, यहाँ पर ये आ जाएगा तेईस लाख, यहाँ पर आ जाएगा इसमें तेईस लाख तीस हजार और दस तो यहाँ आएगा। अब एक शून्य बच रहा है, इसको हम यहाँ पर लगा देंगे। तो इस तरह से आप दोनों तरीके मैंने बता दिए, आपको जो भी आसान लगे उस तरीके से आप इनको हल कीजिए। उम्मीद करती हूँ कि ये प्रश्न आपको समझ में आ गया होगा। ये प्रस्तुति टेन फिंगर चैनल की ओर से थी। देखने के लिए धन्यवाद।